आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि अम्बर का विलोम शब्द क्या होता है और इसका अर्थ क्या होता है, और साथ में हम कुछ उदाहरण वाक्यों से भी इसे और अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले अम्बर का अर्थ समझते हैं। अम्बर का अर्थ होता है आकाश या आसमान। तो अम्बर का विलोम शब्द यानी कि विपरीतार्थक शब्द होगा अवनि, और अवनि का अर्थ होता है पृथ्वी या धरती। तो आइए अब हम अम्बर और अवनि को कुछ उदाहरण वाक्यों से समझें। जैसे कि आप ये कह सकते हैं कि अम्बर की सुंदरता को शब्दों में वर्णित नहीं किया जा सकता। तो इसका उल्टा आप कह सकते हैं कि अवनि की सुंदरता को शब्दों में वर्णित नहीं किया जा सकता। या फिर आप कह सकते हैं अवनि पर जीवन का विकास एक अद्भुत घटना है। या फिर आप कह सकते हैं कि अम्बर में जीवन का कोई विकास नहीं होता है।
अब आप किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।